हेलो दोस्तों ये हमारी 500 रेक है ये इसको केसिंग की हुए हम लोगों को दस दिन हो गया है सोला में इसकी केसिंग करी थी हमने आच 26 है तो दस दिन हो गया है और माइसीलियम का स्टेटस है, थोड़ा माइसीलियम स्लो रहन हो रहा है, विकोज टेमपरेचर काफी कम है, हम लोगों ने हेलोजन जला रखी थी, यह हेलोजन है, इसको हमने जला रखा है, क्योंकि टेमपरेचर रात में 10 डिगरी भी चला जाता है, तो अभी इसका टेमपरेच इसको मेंटेन कर सकते हैं जमीन पे थोड़ा वाटरिंग कर दीजे दिवालों पे तो अपने आप मेंटेन हो जाता है और इसकी वाटरिंग हम लोगों ने परसो करी थी तो अभी शाम का टाइम है तो आइधिंग थोड़ा तो ड्राइब हो रखा है बट यह मैंनेज हो जाएगा इसके हम लोग सुबह वाटरिंग करेंगे अभी वाटरिंग इसकी हम लोग नहीं करेंगे क्योंकि कुछ बैग में मौस्चर है अच्छा-कासा कुछ बैग में मौस् इसने का प्रोग्रेस है देखिए आँ मैंसीलियम सिंपरेचर पे तो अधिक ठाप चल रहा है देख सकते हैं तोर ता कि में सिल्म कर सब्हारा है तो कोशिश यही रहती है कि इस टाइम प्रेचर का बड़ा इशू रहता है तो तंप टेमप्रेचर कमसे कम डाउंना हुआ सका बाकी तो सब ठीक है क्योंकि माइसेलियम को रण होने के लिए टेंपरेचरी में पॉइंट होता है यह देख सकते हैं के सिंग काफी अच्छी रण हो रही है इसी बात नहीं है कि नहीं हो रही है तो जल्दी ही यह बैग रडी हो जाएगा तो दस दिन हो गया बट हमें इसमें कवरिंग की जरूत नहीं मालूम पड़ी क्योंकि जो गलती हम लोगों से लास्ट वाले बैच में वी थी एक हजर बैग में वह इसमें नहीं कर रहे हैं लोग हम लोगों ने इसमें नाप कर है कि गवे लगबं लगबंशी एक्वेलैंट है तो इसको कर रॉफलिंग की जरूद्दी को झालत नहीं है हो तब कर नहीं पड़ती है जब आपको कहींसे का जॉला देख जाया कहीं से आपको लगे कि हाकरना है डर्वाइस जरूरत नहीं पड़ती है आपका ऐसा भी एक बार में डाले वे भी काम चल जाता है